विविधता से भरा यह पाठ मैंने पिछली कक्षा में शुरू किया था। आप लोगों को एक पैराग्राफ पढ़ाया था। जिन लोगों को ये पैराग्राफ नहीं मिला, ये पाठ नहीं मिला होगा तो मेरे पिछला यूट्यूब चैनल मैंने इसका बनाया है, उसमें आप देख लें। तो समाज के बारे में मैंने जानकारी दी थी कि समाज एक ऐसा समूह है जिसमें विभिन्न जाति, धर्म, संस्कृति के लोग रहते हैं, निवास करते हैं और अपने रीति रिवाजों एवं परंपराओं का निर्वहन करते हैं। आज हम लोग बहुरंगी विविधता का देश वाला देश भारत के बारे में पढ़ेंगे। क्योंकि यहाँ विभिन्न धर्म के लोग, विभिन्न जाति के लोग रहते हैं, इसीलिए हमारे देश को, हमारा देश विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश है। यहाँ प्राय सभी धर्मों के अनुयायी रहते हैं। आज हम लोग अपने भारत देश के भौगोलिक और सामाजिक, राजनीतिक और सांस्कृतिक हर विविधता के बारे में, खान पान की विविधता, भाषाई विविधता, परिधान की विविधता, यानी पहनने, कपड़े पहनने का तरीका, सब में विविधता पाई जाती, इसके बारे में जानकारी हासिल करेंगे। इसके इसके पहले हम लोग ये जानेंगे कि हमारे भारत देश को आज़ादी कब मिली। हमारे भारत देश को आज़ादी 15 अगस्त 1947 को मिली और 26 जनवरी 1950 को हमारा देश एक गणतांत्रिक देश बना। 26 जनवरी 1950 को हमारे भारत देश का अपना कानून, अपना संविधान लागू हुआ। दुनिया की दूसरी सबसे बड़ी आबादी वाला मुल्क भारत में की विविधता में एकता अद्भुत है, यानी यहाँ विविधता में भी एकता पाई जाती है हमारे भारत देश में, जो बहुत ही अद्भुत है। आज हम लोग भौगोलिक विविधता के बारे में जानकारी हासिल करेंगे। हमारा भारत देश विश्व का सातवां सबसे बड़ा, क्षेत्रफल की दृष्टि से सबसे बड़ा देश है और हमारे भारत देश की उत्तरी सीमा पर हिमालय पर्वत है, दक्षिण सिरे दक्षिण में हिंद महासागर है, पूर्व में बंगाल की खाड़ी और पश्चिम में अरब सागर है। हमारे देश को सात देशों की स्थलीय सीमाएँ स्पर्श करती हैं। और चलो एक बार हम लोग फिर से देख लेते हैं यहाँ पे मानचित्र में। यहाँ हिमालय पर्वत है उत्तर दिशा में भारत के, दक्षिण में हिंद महासागर, पश्चिम में अरब सागर, पूर्व में बंगाल की खाड़ी। सात देश जो हमारी भारतीय सीमाओं को छूते हैं, उस उनका नाम देख लो कहाँ कहाँ है वो वो, वो भी देख लो। पाकिस्तान, अफगानिस्तान, नेपाल, यहाँ नेपाल है, ये नेपाल है, और यहाँ पे तिब्बत, ये है चीन, म्यांमार, भूटान और बांग्लादेश, और यहाँ पर है श्रीलंका।
हिमालय से सटे क्षेत्रों में अत्यधिक ठंड पड़ती है, वहीं राजस्थान जाओगी तो वहाँ अत्यधिक गर्मी मिलेगी, वहाँ बारिश बहुत ही कम होती है। और मेघालय के मासिनराम में दुनिया का में सब सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र है। ये जीके का क्वेश्चन है कि सर्वाधिक वर्षा वाला क्षेत्र कौन सा है? तो मासिनराम, मेघालय का मासिनराम। राजस्थान में वर्षा काफ़ी कम होती है और हमारे देश में कहीं पर ऊँचे ऊँचे पर्वत हैं, कहीं विस्तृत मैदान हैं, कहीं ऊँचे ऊँचे पठार हैं और कहीं तटीय क्षेत्र। और लक्षद्वीप, अंडमान निकोबार द्वीप समूह हमारे देश में समूह अरब सागर और बंगाल की खाड़ी में स्थित है। चलो चित्र में देख लें, मानचित्र में हम देखें, भारत के मानचित्र में देखो यहाँ लक्षद्वीप है जो अरब सागर में स्थित है और अंडमान और निकोबार द्वीप समूह बंगाल की खाड़ी में स्थित है। ये सभी विविधताएँ जो पर्वत और मरुस्थल, पहाड़, पठार, द्वीप, सागर, महासागर, ये हमारे देश को एक भौगोलिक विविधता प्रदान करते हैं। नंबर दो, धार्मिक एवं सामाजिक और सांस्कृतिक सांस्कृतिक विविधता। हमारे भारत देश चार दुनिया के चार प्रमुख धर्मों का उद्भव स्थल माना जाता है, हिंदू, सिख, जैन तथा बौद्ध। और सभी धर्मों के अनुयायी हमारे भारत देश में निवास करते हैं। इसके साथ ही साथ हमारे देश में इस्लाम, ईसाई, पारसी और अन्य धर्म के को मानने वाले लोग भी रहते हैं यहाँ पे। यहाँ पे देखो, इन धर्मों के अंदर भी कई पंथ हैं, जैसे भार हिंदू धर्म में शैव, शाक्त और वैष्णव। इस्लाम दो पंथ, दो भाग में विभक्त है, शिया और सुन्नी। सिख नामधारी।